स्वागत करते हैं हम आपका आज की हमारी इस नई वीडियो में आज हम आपको रैड होर्स की डिमोलिशन हैमर की अन्बोक्सिंग दिखाएंगे जिसका मोडल है और एची 357 और यह बहुत दमदार मशीन होती है और यह साथ किलो की होती है है तो वाइस बिना दे रहे गवाए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं है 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 इस पैकिंग तो इसकी बहुत ही अच्छी है अच्छी पैकिंग बना रखे कंपनी वालों ने पर इस पूस्ट लुक जो इसका बहुत ही शांदार है रेड कलर में अब को देखने को मिलते हैं गाइस है और इसमें गई दो हमको यह चीनी देखने को मिलती है और वाई सेवन के जिवें एमर है यह यह देखेगा यह उसके लोग अधिया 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 पूरा लूग हमने आपको दिखा दिखा दिया खिठाया है गाई एक बार इसको बॉक्स को बंद कर देते हैं और इस मसीन को बाहर निकालते हैं कि घाइस हमें इसमें देखने को एक आगर चीज मिली है जो कि इसमें चाबी भी भी हमको मिलती है देखने को और गाइस क्वाल्टी जो चाबी की वह भी बहुत बढ़िया है तो एक बने इस बॉक्स को बंद कर दीजिए आप आर एच सी 357 मोडल का नाम है वाइस और यह 50-60 हर्स पावर की हमें जो है पावर देखने को मिलती है यह 220-240 वोल्ट की है गाइस यह मशीन का नाम ही रेड होर्स है तो आप समझ सकते हैं कि घोड़े जैसे पावर इस मशीन में और यह साथ किलो की है गाइस यह देख आपकी चीन दिखाते हैं तोनों तरह कि हमें देखने को मिलती है फिल की के दिखाईए यह देखेए गाइस एक तुस्वें हमें चकूटी है बोल सकते हैं चकूटी चीनि देखने को मिलती है और दूसरी वाली दिखाते आपको अगर एक इसमें गोल है गाइस मतला आप जो इसे आपको comfortable लगती है वह आप इसे पर चेस कर सकते हैं और इसे डाल सकते हैं और वाइस में जो है handle की quality भी बहुत अच्छी देगने को मिलती है गाइस मतलब बहुत जादा comfortable है handle की quality भी और उपर से भी आप अगड़ते हैं तो कोई दिक्षवाली बात नहीं है इसमें तो गाइस अब इसकी price details की बात कर लेते हैं तो गाइस यह मशीन जो हमको पड़ी है यह जो है 2400 रुपे की 4400 रुपे की हमें देखने को मिलती है और इस प्राइज में गाइस बहुत ही अच्छी है यह मशीन अब लुक से देख सकते हैं तो गाइस यह थी आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगिए तो लाइक करके और सब्सक्राइब कर लेना गाइस और बैल आइकन दबाना मत भूलना अगर आप चाहते हैं कि इसी तरह के अन्बोक्सिंग हमाई चैनल प्लाप तो देखने को मिले तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना गाइस और अपनी राय कमेंट में जरूर रखना तो थैंक्स गाइस बाइ बंदे मातरम जैहिंद